खरगोन कोतवाली थाना क्षेत्र के टेकडी मोहल्ले में बुधवार दोपहर करीब 12:30 बजे दो पक्षों में घर के सामने गंदा पानी फेंकने की बात पर विवाद हो गया था। विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में हाथापाई शुरू हो गई। एक पक्ष ने बुजुर्ग पर लोहे का पाइप दे मारा, जिससे बुजुर्ग की मौत हो गई। पुलिस ने 3 लोगों को हिरासत में लिया है। एसडीओपी के अनुसार मकान के सामने गंदा पानी बहाने को लेकर इरशाद एजाज को हिरासत में लिया है। आजम और कबीर के साथ विवाद में कबीर के सिर में पाइप मारा था। कबीर की इलाज के दौरान मौत हो गई। खरगोन से जयन्त गुप्ता की रिपोर्ट।
कि नहीं, लड़की नापाक हो जाती है, वो उसके जो चिंदे आते हैं वो भी यहीं पर बाल्टी में भर के रखते हैं लोग। तो उससे क्या है, हमारे घर में उसकी मक्खियाँ पूरे बाल्टी की घर मक्खियाँ बैठ के हमारे घर में आती है। ऐसा कहना भी दुश्वार है। इतना इतना ही बोला घर वालों ने, लड़कियों को बहन बेटियों को गाली गुप्ता करना उन्होंने। हुआ था पानी के विवाद के कारण उन लोगों ने गाली गुप्ता करी, लेडीज़ उनके साथ, हम लोग कोई भी नहीं था घर के अंदर, जेंट्स कोई नहीं था। वो लोगों ने गाली गुप्ता करी। मेरे को फ़ोन गया घर से, मैं शोरूम से घर पे आया तो वो लोग गाली गुप्ता कर ही रहे थे और मैं समझाने के लिए गया तो उन्होंने मेरे पिताजी को सर के ऊपर लोहे का पाइप मारा और मेरे हाथ पे भी मारा। उसके बाद में
क्या हुआ उसके बाद?
क्या है, यहाँ से मेरे पिताजी को वहाँ दवा खाने एडमिट करा। वहाँ से उन डॉक्टरों ने देखा तो उन कंडीशन बहुत ख़राब थी, वहाँ पर इंदौर के लिए रेफ़र करा। इंदौर जाने के बाद में दिन भर उपचार चला उसका और 2:15 बजे रात को उनका इंतकाल हो चुका है।
मतलब पानी किस बात कैसे विवाद हुआ?
पानी का विवाद ये था कि उनने 3 मंजिल का मकान बना रखा हुआ है और उसमें एक गंदी ना एक बाथरूम बना रखा है, उसका गंदा पानी हमारे मकान के ठीक छत के दरवाजे के पास आता है और हमारा खाना पीना वहीं पर है। और हाँ, उनकी मौत हो गई।
तो क्या मौत हो गई?
इंदौर ले गए थे, इंदौर में मौत हो गई उनकी। उन्हें सर पे पीछे सर पे गहरी चोट लगी है।
क्या नाम था ये, क्या काम
कबीर का
करते?
साइकिल दुकान है,
आपका क्या नाम है?
आजम खान।
आप उनके कौन हैं?
मैं उनका छोटा वाला छोरा हूँ।
देखिए, दो परिवार हैं, ये टेकडी मोहल्ले में रहते हैं। ऊपर की तरफ इमरान, इरशाद और एजाज रहते हैं, नीचे की तरफ ये आजम और इनका परिवार कबीर वगैरह ये लोग रहते हैं। कल दोपहर में करीब 12:30 बजे आजम को उसकी भतीजी ने बुलाया और बताया कि ये लोग गाली दे रहे हैं। जब वहाँ जाके बात मालूम पड़ी कि ये लोग वहाँ पे गंदा पानी फेंक देते हैं, जिस पर मना करने से ये इरशाद और एजाज वहाँ गाली गलौज कर रहे थे। आजम द्वारा उसको मना किया गया तो उन्होंने फिर लोहे के पाइप से आजम को मारा और इमरान उनका एक भाई है वो आ गया तो उसने फिर कबीर जो उसके पिता हैं 75 वर्षीय, उनको सिर में लोहे के पाइप से मारा। कबीर को तत्काल अस्पताल ले गए और ये आजम थाने पर रिपोर्ट करने गया। आजम की रिपोर्ट पर प्रकरण पंजीबद्ध किया गया। इसके बाद कबीर को जो है इंदौर रेफर कर दिया, जहां इलाज के दौरान कबीर की मृत्यु हो गई। इस संबंध में 302 प्रकरण में बढ़ा दी गई है और अभी हाल में ही इमरान, इरशाद और एजाज तीनों को हिरासत में ले लिया है। पूछताछ की जा रही है। जो लोहे का पाइप है वो बरामद किया जाएगा और माननीय न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।